गाइस आज की अपनी इस आफ्टर इफेक्ट की क्लास में हम लोग masking का यूज़ करके ये एक टेक्स्ट रिवेल एनिमेशन बनाने वाले हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग, बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव है और इसका हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है जब हम मोशन ग्राफिक्स या फिर कोई भी वीडियो एडिटिंग करते हैं। और गाइस इससे पहले मैंने masking के ऊपर एक पार्ट वन वीडियो बना रखी है, जिसमें मैंने आपको पूरा masking का कॉन्सेप्ट समझाया है कि masking हम लोग कैसे करते हैं, उसका यूज़ करने का तरीका क्या है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर कहीं आई बटन पे मिल जाएगा। आप उस वीडियो को सबसे पहले जा कर के देखें, उसके बाद ही आप इस वीडियो को देखें। तो गाइस इस वीडियो को आप स्टार्ट टू एंड देखें और इस वीडियो में मैं आपको और एक बोनस टिप दूंगा जिसमें आप लोग किसी भी वीडियो से कैसे किसी भी चीज़ को क्लोन कर सकते हैं वो चीज़ बताऊंगा। तो इस वीडियो को आप स्टार्ट टू एंड देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो गाइस मैं आ चुका हूँ यहाँ आफ्टर इफेक्ट में और आफ्टर इफेक्ट में आज हम masking का यूज़ करके ये कुछ एनिमेशन बनाने वाले हैं जिसको हम लोग टेक्स्ट रिवेल एनिमेशन भी बोलते हैं और इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है जब हम मोशन ग्राफिक्स वगैरह बनाते हैं। चलिए देखते हैं हम लोग कैसे इसको बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं इन दोनों लेयर्स को यहाँ से डिलीट मार देता हूँ जो मैंने ऑलरेडी बना रखी है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इनको रूलर्स को भी हटा देता हूँ पहले। अब मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे टेक्स्ट टूल लूँगा और टेक्स्ट टूल लेने के बाद मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं लिख दूँगा आफ्टर इफेक्ट, आफ्टर इफेक्ट्स आप कुछ भी लिख सकते हैं। अब मेरे को इसको सेंटर लाइन करना है तो सेंटर लाइन करने के लिए मैंने कंट्रोल होम प्रेस किया, कंट्रोल ऑल्ट होम प्रेस किया, तो यहाँ पे ये सेंटर अलाइनमेंट हो जाएगा। पहले करना है आपको कंट्रोल ऑल्ट होम, उसके बाद करना है कंट्रोल होम, तो ये यहाँ पे सेंटर अलाइनमेंट हो जाएगा। ठीक है, ये करने के बाद में मैंने यहाँ पे टेक्स्ट लेयर को सिलेक्ट किया और सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे अपना रेक्टेंगल टूल लिया और यहाँ पे इसके ऊपर ऐसे मास्क बना दिया। ठीक है गाइस, अगर आपने इससे पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो मैंने उसका लिंक आपको यहाँ पे दिया है आई बटन में या डिस्क्रिप्शन में, आप पहले वो देख लें तो आपको ये वाली वीडियो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी, क्योंकि मैंने उस वीडियो में आपको masking का कॉन्सेप्ट समझाया है। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे इसको मास्क बना दिया। अब मास्क बनाने के बाद में आप देखेंगे कि टेक्स्ट लेयर के अंदर यहाँ पे मास्क एक आ गया, मास्क वन। मैं सबसे पहले इस पर क्लिक करूँगा, यहाँ पे आएगा मास्क पाथ, तो स्टॉप वॉच पे क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद में मेरी यहाँ पे जीरो सेकंड पे एक की लग जाएगी, टाइम लाइन को लेके आऊँगा दो सेकंड पे और एक की यहाँ पे लगा दूंगा। ठीक है, फिर से अपनी टाइम लाइन को लेके आऊँगा जीरो सेकंड पे, यहाँ पे लूँगा सिलेक्शन टूल और सिलेक्शन टूल लेने के बाद में एक बार बाहर क्लिक करके इसके जो एंकर पॉइंट्स हैं इनको सिलेक्ट कर लूँगा मैं यहाँ पे कुछ ऐसे शिफ्ट के साथ में ये दोनों एंकर पॉइंट मैंने सिलेक्ट करे और इनको मैं शिफ्ट प्रेस करके ही इधर लेकर के आ गया। तो आप देखेंगे कि इसका एनिमेशन कुछ ऐसे बन गया है, ये ऐसे रिवील हो रहा है। अब मैं क्या करूँगा, इन दोनों की को सिलेक्ट करूँगा, एफ नाइन प्रेस करूँगा। एफ नाइन प्रेस करने के बाद मैं यहाँ जाऊँगा ग्राफ एडिटर पे और इस पे जा कर के इसको कुछ मैं ऐसे कर दूंगा, कर्व शेप में कर दूंगा और इधर से भी इसको हल्का सा कुछ ऐसे कर दूंगा। ठीक है, तो यहाँ पे इसका एनिमेशन कुछ ऐसे हो रहा है, जो कि अब काफ़ी स्मूथ एनिमेशन लग रहा है। ठीक है, ये करने के बाद में मैं फिर से बाहर आऊँगा और यहाँ पे जो मैंने इसमें मास्क बनाया था, इस मास्क पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मेरे को मास्क शो होगा। अब यहाँ पे मेरे ये जो मास्क है, इसमें जो इधर वाला जो की थी, जो मैं सेलेक्ट करके इधर लाया था, उसके हिसाब से मैं यहाँ पे रूलर लगा दूँगा। अगर आपको यहाँ पे रूलर नहीं दिख रहे हैं तो आपको सिंपली कंट्रोल आर प्रेस करना है तो ये रूलर आ जाएँगे और कंट्रोल आर से ही ये चले जाएँगे। तो मैं यहाँ पे एक रूलर यहाँ पे लगा देता हूँ, ठीक है। अपनी टाइमलाइन को यहाँ पे लेके आऊँगा दो सेकंड पे और एक रूलर यहाँ पे लगा देता हूँ। ये मैं इसलिए लगा रहा हूँ क्योंकि मैं इन एंकर पॉइंट की पोजीशन चेक कर रहा हूँ, ठीक है। अब मैंने इस लेयर को अनसेलेक्ट कर दिया, यहाँ पे लिया पेन टूल और पेन टूल लेने के बाद में यहाँ पे एक ऐसे पेन टूल से लाइन बना दी। लाइन बनाने के लिए मैंने यहाँ पे फिल को रखा है नन और यहाँ पे जो स्ट्रोक है इसको सेवन रखा है और कलर रखा है इसका वाइट, ठीक है। कुछ भी कलर रख सकते हैं। और फ़र्स्ट की फ्रेम पे आऊँगा मैं और यहाँ पे पी प्रेस करूँगा ऊपर वाली लेयर को सिलेक्ट करने के बाद में जो मैंने लाइन बनाई है और यहाँ पे कंट्रोल ऑल्ट होम कर दूँगा तो इसका एंकर पॉइंट जो है वो इसके सेंटर में आ जाएगा। पी प्रेस किया और यहाँ पे स्टॉप वॉच पे क्लिक किया तो यहाँ पे की लग गई और इसको उठा करके मैं इस रूलर के ऊपर रख दूँगा, ठीक है। फिर से आऊँगा दो सेकंड पे और दो सेकंड पे आने के बाद में अब इस लाइन को मैं शिफ्ट एरो के साथ में इधर ड्रैग करके इस वाले रूलर पे रख दूँगा। अब इससे ये होगा कि जो मेरा एनिमेशन है वो एग्जैक्ट वैसे ही चलेगा जैसे कि मैंने मास्क में एनिमेशन दिया है। तो आप देखेंगे कि ये भी कुछ ऐसे चल रहा है, लेकिन अभी ये आगे पीछे क्यों हो रहा है, क्योंकि मैंने इसमें ईजी ईज इन का यूज़ नहीं किया। तो मैं इन दोनों की को भी सिलेक्ट करूँगा, F9 करूँगा और सेम वैसे ही कर्व मैं बनाऊँगा इसमें भी जैसा कि मैंने इसमें बनाया था। सॉरी, मैं एक की इसमें ज़्यादा लग गई, दोनों को सिलेक्ट किया F9 और यहाँ पे मैं वैसे ही कर्व बनाऊंगा जैसे कि मैंने अभी उसमें बनाया था। तो यहाँ पे ये किया और यहाँ पे इसको ये कर दिया, ठीक है। तो आप देखेंगे कि अब ये इसका एनिमेशन इसके साथ ही हो रहा है। अगर ये कर्व मैं थोड़ा सा भी चेंज कर दूं, जैसे मैं इसको ज़्यादा कर दूं, तो आप देखेंगे कि अब एनिमेशन ये एकदम साथ में नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसका एनिमेशन मैंने साथ में ही कर दिया, तो अब ये देखने में ऐसा लग रहा है कि इसके साथ ही रिवील हो रहा है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, जो टेक्स्ट वाली लेयर है इसको पाँच सेकंड, सॉरी पाँच फ्रेम आगे की साइड में बढ़ा दूंगा और ये जो ऊपर वाली लेयर है, जो लाइन है, इसके जो की फ्रेम है इनको भी पकड़ के पाँच फ्रेम, पाँच सेकेंड, पाँच फ्रेम सॉरी आगे की साइड बढ़ा दूंगा। तो इससे होगा कि स्टार्टिंग के पाँच फ्रेम में मेरा कुछ भी एनिमेशन नहीं है और एनिमेशन यहाँ से हो रहा है। तो स्टार्टिंग के जो पाँच फ्रेम है उसमें मैं क्या करूँगा, ये जो लाइन है इसको सिलेक्ट करूँगा, यहाँ पे करूँगा एस प्रेस, तो यहाँ पे स्केल का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे एक टॉप वॉच से क्लिक करूँगा, एक की लगाऊंगा और इसको अनलॉक कर दूंगा, ठीक है। और एक की लगा दूंगा पाँचवें फ्रेम पे। अब आऊँगा फर्स्ट वाले फ्रेम पे और यहाँ पे इसको मैं ज़ीरो कर दूंगा, तो आप देखेंगे कि यहाँ पे ये ऐसे छोटा हो रहा है इस शेप में, ठीक है। तो यहाँ पे अब इसका एनिमेशन कुछ ऐसे होगा, ये यहाँ से ऐसे ओपन होगा और उसके बाद में ऐसे रिवील होगा, ठीक है, जो कि देखने में काफ़ी सही लग रहा है। अब इसके बाद में यहाँ पे भी मैं यही कर दूंगा, तो यहाँ पे इन दोनों की को सिलेक्ट किया, कंट्रोल सी, और यहाँ पे मैं अपनी टाइमलाइन को लेकर के आया, कंट्रोल we, दोनों की को सिलेक्ट कर रखा है, right click, की फ्रेम असिस्टेंट और टाइम रिवर्स की फ्रेम। तो यहाँ पे ये ऐसे रिवर्स होके बंद हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि काफ़ी अच्छा एक एनिमेशन बन चुका है। अब मुझे इसका रिवर्स भी चाहिए, तो रिवर्स के लिए मैं यहाँ पे यू प्रेस कर लेता हूँ, तो सारी ही की दिख जाएंगी जितने भी हमने लगाई हैं। तो सबसे पहले इन दोनों की को सिलेक्ट करूँगा जो मेरी टेक्स्ट वाली लेयर की है, और तीन सेकंड पे आऊँगा, यहाँ पे कर दूँगा कंट्रोल वी. कंट्रोल वी से ये दोनों की फ्रेम मेरे यहाँ पे आ जाएंगे। राइट क्लिक करूँगा, की फ्रेम असिस्टेंट और रिवर्स कर दूँगा, जिससे कि अब ये ऐसे बंद होता हुआ दिखे, ठीक है। इसी तरीके से ऊपर वाली जो मेरी लाइन वाली की है उनको भी सिलेक्ट करके यहाँ पे कंट्रोल वी करूँगा, राइट क्लिक और यहाँ पे की फ्रेम पे आपको राइट क्लिक करना है और यहाँ पे रिवर्स। तो अब ये कुछ ऐसे रिवर्स हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अब इनको भी यहाँ पे रिवर्स करना पड़ेगा सभी को, यहाँ पे इसको भी रिवर्स कर दो। तो यहाँ पे अब ये ऐसे ओपन होगा और ये ऐसे चलेगा। तो इसके लिए हम इसको इन दोनों की को पहले पाँच फ्रेम यहाँ से रखेंगे, तो ये कुछ ऐसे ओपन होगा और फिर ये ऐसे चलेगा, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पे भी जाएगा, तो इन दोनों की को सिलेक्ट किया, सी और कंट्रोल we, और यहाँ पे कर दिया मैंने इनको रिवर्स। अब ये क्योंकि ओपन हो रहा है तो रिवर्स कर देंगे ये, तो यहाँ पे ये रिवर्स हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा एनिमेशन कुछ ऐसा बन चुका है, ये खुलेगा और ये बंद हो जाएगा, ठीक है। ये बनाना काफ़ी ज़्यादा इजी है, बस आपको कॉन्सेप्ट समझना है। इसमें थोड़ा सा ट्रिकी मैंने क्या किया है कि यहाँ पे सिर्फ इसको लाइन को मिलाने के लिए मैंने यहाँ पे रूलर डाल दिए थे और इस वाले एनिमेशन से मिला दिया है, और कुछ भी ज़्यादा इसमें नहीं है। अब मेरे को थोड़ी सी लाइन टिल्ट चाहिए, तो मैंने लाइन वाली लेयर को सिलेक्ट किया, आर प्रेस किया और यहाँ पे इसमें एंगल सेट कर दिया सेवन का, ठीक है। तो लाइन देखेंगे आप थोड़ी सी टिल्ट होगी जो कि देखने में अब और ज़्यादा सही लगेगी और इसका एनिमेशन कुछ ऐसे होगा, ठीक है। इसमें हम लोग मोशन ब्लर भी डाल सकते हैं, तो यहाँ पे मोशन ब्लर वाला आइकन है, इस पर क्लिक कर देंगे इसके नीचे बॉक्स पे, और यहाँ पे ये आप देखेंगे आप मोशन ब्लर में शो हो रहा है। अगर मैं इसको रोक के दिखाऊं तो आप देखेंगे कि यहाँ पे मोशन ब्लर शो हो रहा है। अगर मैं इसको हटा दूं तो एकदम ऐसा दिख रहा है, ठीक है। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको मोशन ब्लर डालना है या नहीं डालना। तो गाइस ये हमारा एक एनिमेशन बन चुका है जिसको हम लोग टेक्स्ट रिवेल एनिमेशन बोलते हैं, और ये masking के थ्रू काफ़ी ईजिली हम लोग बना सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं कि masking के थ्रू हम किसी भी वीडियो में किसी चीज़ को कैसे क्लोन कर सकते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे मेरे पास एक ये वीडियो है और ये मैंने पाँच सेकंड की वीडियो ली है। आप देखेंगे कि इस वीडियो में यहाँ पे बोट के साथ साथ एक पैराशूट भी चल रहा है। तो मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो में से मेरा ये पैराशूट जो है वो क्लोन हो जाए, मतलब कि हट जाए। तो जैसे कि हम लोग क्या करते हैं, फोटोशॉप में कंटेंट अवेयर का यूज़ करते हैं, उसी तरीके से हम लोग masking का यूज़ करके इसमें कंटेंट अवेयर से इस पैराशूट को हटा सकते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले फर्स्ट फ्रेम में आएंगे और यहाँ पे इस लेयर को सिलेक्ट करेंगे, पेन टूल लेंगे और पेन टूल लेने के बाद में पे हम लोग मास्क कर देंगे, ठीक है। फर्स्ट फ्रेम पे आना है आपको और इसमें टाइप से मैं मास्क कर, ताकि मास्क के थ्रू इसको मैं ऐसे कवर कर दूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा मास्क बन जाएगा। अब मैं यहाँ पे लास्ट फ्रेम में आऊँगा और लास्ट फ्रेम में आने के बाद में जो मास्क बना है मेरा इस पर एक की लगा दूंगा और एक फर्स्ट फ्रेम पे की लगा दूंगा, ठीक है। तो लास्ट वाले की फ्रेम पे आने के बाद में इस मास्क को उठा करके मैं उस पैराशूट वाले ही पोस्चर पे रखूँगा ऐसे, ठीक है। और अब दो सेकंड पे भी मैं पे रख दूंगा, मतलब कि मैं इसको पूरी टाइमलाइन में इससे मैच करा दूंगा। तो अभी मैं बीच बीच में मिला रहा हूँ, जैसे कि पहले मैंने स्टार्टिंग में मिलाया, फिर एंड में बीच में मिला देता हूँ। अब इस तरीके से हर एक सेकंड पे यहाँ पे मैच करा देता हूँ, सेकंड पे ऐसा, और इनके बीच में यहाँ पे कुछ ऐसे मिला देता हूँ कि एग्जैक्ट। तो इससे क्या होगा कि मेरा पूरी टाइमलाइन पे एक ही जो पैराशूट वाली जो लेयर है, जो इमेज है, इस पे क्या होगा कि मेरा मास्क पैराशूट के साथ साथ ही मूव करेगा, क्योंकि मैं यहाँ पे की फ्रेम लगा दिए हैं पैराशूट के साथ मैच कराते हुए। तो आप देखेंगे कि मेरा ये जो है ये अब सिर्फ इतना ही पार्ट दिख रहा है क्योंकि तो मास्क कर दिया। अब मास्क के अंदर यहाँ पे जो ऐड हो रखा है मैं इसको कर दूंगा सब्सट्रैक्ट, ठीक है। सब्सट्रैक्ट करने से क्या होगा कि मेरा उतना पार्ट नहीं दिखेगा, ये पीछे का जो आपको कलर दिख रहा है वो दिख रहा है क्योंकि मैं कॉम्प में ये वाला कलर ले रखा था। अगर मैं कॉम्प में रेड, वाइट या कुछ भी कलर लूँ तो यहाँ पे वही दिखेगा। तो यहाँ पे ही इतना पार्ट हट गया। अब मैं क्या करूँगा, इस लेयर को सिलेक्ट करूँगा। लेयर सेलेक्ट करने के बाद मैं जाऊँगा विंडो, और विंडो में जाने के बाद में यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा कंटेंट अवेयर फिल का, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे हम लोग करेंगे ट्वेंटी कर देंगे। यहाँ पे आपको ये ऑप्शन खुला हुआ दिख जाएगा और यहाँ पे हम लोग कर देंगे इसको ट्वेंटी। ट्वेंटी करने के बाद में जनरेट फिल लेयर पे क्लिक करेंगे। जनरेट फिल लेयर पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक प्रोसेस होना स्टार्ट हो जाएगा। और ये जनरेट फिल लेयर पे क्लिक करने साथ ही मेरे को दिखा रहा है कि पहले आपको जो आपकी फ़ाइल है इसको सेव करना होगा। मैं इसको फाइल को डेस्कटॉप पे ही सेव कर लेता हूँ। ये सेव होने के बाद में ही दिखाता है। तो जैसे ही मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो चुका है। अब इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा, ये आपके सिस्टम पे डिपेंड करेगा। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे जो इसकी प्रोसेसिंग थी वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है और अब यहाँ पे रेंडरिंग स्टार्ट हो चुकी है और यहाँ पे ये रेंडरिंग भी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसको प्ले करके देखेंगे तो आप देखेंगे कि इसमें से जो पैराशूट था वो गायब हो चुका है, वो कंटेंट अवेयर फिल के थ्रू वहाँ से हट चुका है और मेरी वीडियो में सिर्फ और सिर्फ बोट रह गई है। तो गाइज इस तरीके से आप लोग masking का यूज़ करके कुछ इस टाइप का काम भी आफ्टर इफेक्ट के अंदर कर सकते हैं। सो आई होप गाइज आपको masking का जो पूरा कॉन्सेप्ट है, पूरा जो प्रोसेस है वो समझ में आ गया होगा इन दोनों वीडियोस में। जो इससे पहले वाली वीडियो थी उसमें और आज की वीडियो मिला करके मैंने पूरा आपको डिटेल में masking बता दिया है कि आफ्टर इफेक्ट के अंदर हम लोग masking कैसे करते हैं, उसका यूज़ करके कैसे कोई भी एनिमेशन या फिर अपनी वीडियो एडिट कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.